जय जय श्री राम। सिंह राशि के दोस्तों, स्वागत और अभिनंदन है आपका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में। मैं हूं आचार्य के तिवारी। बात करेंगे मंगलवार 14 मई का दिन आपके लिए कैसा रहने वाला है। दोस्तों, यह राशिफल आपके चंद्र राशि पर आधारित है। इसे आप अपने नाम राशि के आधार पर भी देख सकते हैं। इस राशिफल को निकालते समय ग्रह नक्षत्रों के साथ साथ पंचांग की गणना की जाती है। आज के राशिफल में आपके लिए नौकरी, व्यापार, आपका लेन देन, परिवार और मित्रों के साथ संबंध, आपका वैवाहिक जीवन, आपका प्रेम जीवन और सेहत आज दिन भर किस प्रकार से रहने वाली है, शुभ अशुभ घटनाओं का भविष्य फल तय होता है। इस राशिफल को देखकर आप अपनी योजनाओं को सफल बनाने में कामयाब रहेंगे। दैनिक राशिफल ग्रह नक्षत्र की चाल के आधार पर आपको यह बताता है कि आज का दिन आपके सितारे आपके लिए अनुकूल है या नहीं, आज आपको किस प्रकार की मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है या फिर किस तरह के अच्छे अवसर आज आपकी प्रतीक्षा में रहेंगे। दैनिक राशिफल को जानकर आप दोनों ही परिस्थितियों के लिए हमेशा सतर्क और सावधान रहेंगे। तो आइए राशिफल से पहले आज के पंचांग के बारे में जानते हैं। आज मंगलवार 14 मई 2024, वैशाख शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि, विक्रमी संवत 2081। आज का सूर्योदय पाँच बजकर इकतीस मिनट पर होगा, तो यहाँ आज का सूर्यास्त सात बजकर चार मिनट पर होगा। आज के दिन चंद्रमा पूरे दिन कर्क राशि में ही गोचर करने वाले हैं, इसलिए आज जिन बच्चों का जन्म होगा उनकी राशि कर्क होगी। बात करें अगर आज के मुहूर्तों की, तो ब्रह्म मुहूर्त रहेगा चार बज के सात मिनट से सुबह चार बज के उनचास मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त रहेगा ग्यारह बज के इक्यावन मिनट से बारह बज के पैंतालीस मिनट तक। विजय मुहूर्त रहेगा दो बज के तैंतीस मिनट से शाम तीन बज के सत्ताईस मिनट तक। आज के दिन अमृत काल का समय रहेगा छः बज के चौदह मिनट सुबह से लेकर सात बज के सत्तावन मिनट सुबह तक। साथ ही आज रवि रवि योग बना हुआ है पाँच बजकर इकतीस मिनट सुबह से लेकर दोपहर बाद एक बज के पाँच मिनट तक। आज सर्वार्थ सिद्धि योग भी बना है एक बज के पाँच मिनट दोपहर बाद से लेकर पंद्रह मई को पाँच बज के तीस मिनट सुबह तक। तो ये थे आज के शुभ मुहूर्त। आज का राहु काल का समय रहेगा तीन बजकर इकतालीस मिनट दोपहर बाद से लेकर शाम पाँच बज के तेईस मिनट तक। राहु काल के समय किसी भी शुभ और अच्छे कार्यों की शुरुआत नहीं की जाती। अब आइए जानते हैं आपके राशिफल के बारे में। सिंह राशि के दोस्तों, आज के दिन गर्भवती महिलाओं के लिए अतिरिक्त सावधानी रखने का दिन है। एक मज़ेदार शाम के लिए दोस्त आपको अपने घर पर बुलाएंगे। आप अनुभव करेंगे कि आपका प्रिय का प्यार आपके प्रति ज़्यादा है और गहरा है। कार्य क्षेत्र में किसी विशेष व्यक्ति से आपकी मुलाकात हो सकती है। अपने ज़रूरी कामों को निपटाकर आज आप अपने लिए समय तो अवश्य निकालेंगे, लेकिन इस समय का उपयोग आप अपने हिसाब से नहीं कर पाएंगे। आज के दिन आप अपने व्यापार में पैसा बनाने के कई रास्ते बना सकते हैं। आज आपको किसी ने प्रोजेक्ट की जिम्मेदारी लेने का मौका मिलेगा और आप उसमें सफल भी रहेंगे। आज का दिन आपके लिए रोमांच से भरा रहेगा और आप अपने पार्टनर के साथ रोमांटिक डेट पर भी जा सकते हैं। आप एक दूसरे के साथ आराम के पलों का आनंद लेंगे और अपने भविष्य के लिए योजनाएं भी बना सकते हैं। शिक्षा के क्षेत्र में आज छात्र बेहतर प्रदर्शन करते हुए नजर आएंगे।
सिंह राशि के दोस्तों, आज अपने खूबसूरत कामों को दिखाने के लिए आपका प्रेम पूरी तरह खिलेगा। इस राशि के जातकों को कार्य क्षेत्र में आवश्यकता से अधिक बोलने से बचना चाहिए, नहीं तो आपकी छवि पर बुरा प्रभाव पड़ सकता है। इस राशि के कारोबारियों को किसी पुराने निवेश की वजह से आज घाटा होने की संभावना है। अगर आज आप यात्रा कर रहे हैं तो आपको अपने सामान की अतिरिक्त सुरक्षा करने की ज़रूरत है। यह शादीशुदा जिंदगी के सबसे खास दिनों में से एक है। आपको प्रेम की गहराई का अनुभव होगा। आज के दिन निराशावादी रवैये से बचें, क्योंकि न सिर्फ यह आपकी संभावनाओं को कम कर देता है बल्कि शरीर के आंतरिक संतुलन को भी बिगाड़ देता है। जिन लोगों को आप जानते हैं उनके जरिए आपको आमदनी के नए स्रोत मिलेंगे। दिन को रोमांचक बनाने के लिए करीबी दोस्तों और परिवार के साथ समय बिताएं। आज अपने खूबसूरत कामों को दिखाने के लिए आपका प्रेम पूरी तरह से तैयार रहने वाला है। साथ ही आज आपका मन सकारात्मकता की ओर खिंचा रहेगा। जो विद्यार्थी या नौकरी करने वाले जातक विदेश में जाकर कार्य करना चाहते हैं या फिर शिक्षा ग्रहण करना चाहते हैं, आज उनके लिए अच्छा अवसर है। व्यापार के क्षेत्र में काम करने वाले जातकों के लिए आज मन मुताबिक लाभ की संभावना बन रही है, जिससे उनका मन बहुत ही प्रसन्न रहेगा और आर्थिक लाभ के कारण घर की आर्थिक स्थिति भी काफ़ी मजबूत स्थिति में रहने वाली है। आज अपने खूबसूरत कामों को दिखाने के लिए आपका प्रेम पूरी तरह से तैयार रहने वाला है। साथ ही आज अपने दफ्तर से जल्दी निकलने की कोशिश करें और वह काम करें जिन्हें आप वाकई बहुत पसंद करते हैं। आज आप घर से बाहर तो बहुत सकारात्मकता के साथ निकलेंगे, लेकिन किसी कीमती वस्तु के चोरी होने या फिर खो जाने की वजह से आपका मूड थोड़ा सा खराब हो सकता है। माता पिता के साथ अपनी खुशियां साझा करें, उन्हें महसूस करने दें कि आपके लिए उनकी कितनी अहमियत है। इससे उनका अकेलापन का एहसास अपने आप खत्म हो जाएगा। हमारी ज़िंदगी का क्या फ़ायदा अगर हम एक दूसरे के जीवन को आसान ना बना सकें। सिंह राशि के दोस्तों, आज का दिन आपके लिए थोड़ा सा खर्चीला रह सकता है। आपको आज अपने कामकाज में भी सावधान रहने की ज़रूरत है। अपने निजी निजी जीवन में भी कुछ अनिश्चितताओं का सामना करना पड़ सकता है जो आपको परेशान कर सकता है। आपको अपनी व्यवसाय में कुछ अप्रत्याशित घटनाओं का भी सामना करना पड़ेगा, इसलिए आपको अपने बिजनेस में भी सावधानी रखनी होगी। सितारे कहते हैं कि आज आपको अपने व्यक्तित्व में कुछ बदलाव करने की ज़रूरत पड़ सकती है, नहीं तो आपके कुछ करीबी लोग आपसे नाराज़ भी हो सकते हैं। प्रेम संबंध में गुलामों की तरह व्यवहार ना करें। अगर आपको प्रेम ही करना है तो अच्छे से करें। अगर आप अपने कार्य क्षेत्र में बेहतर प्रदर्शन करना चाहते हैं तो अपने काम में आधुनिकता लाने की कोशिश करें। इसके साथ ही नई तकनीक से हमेशा अपडेट रहें। इस राशि के लोगों को आज अपने आप को समझने की ज़रूरत है। यदि आपको लगता है कि आप दुनिया की भीड़ में कहीं खो गए हैं तो अपने लिए वक्त निकालें और अपने व्यक्तित्व का आकलन जरूर करें। परिवार के सदस्यों के साथ थोड़ी दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है।